हेलो एवरीवन, तो आइए शुरू करते हैं कक्षा 8 का उड़ान का गणित का चैप्टर 2 एक चर वाले रैखिक समीकरण। इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि आपने इस वीडियो में दिखाए गए सम को तभी करना है जब आपको अपने आप सम कोई ना आए, यानी आपसे कोई सम न हल हो तो आपने इस वीडियो को देखना है। तो यहाँ से हम जो है चैप्टर 2 है जो हमारा एक चर वाले रैखिक समीकरण का जो पेज नंबर हमारा सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सेवन और सेवेंटी एट और सेवेंटी नाइन है जो ये हमने कर लिया है। हम अब 80 पेज पर जो समीकरण हल करो वाला पार्ट है आज हम वो करेंगे। तो आप सभी ने इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना है। तो देखिए पहले सम में तीन एक्स प्लस पाँच बराबर दो एक्स प्लस दस दिया हुआ है। तो हम सबसे पहले जो है तीन एक्स है और जो दो एक्स है इसको दूसरी साइड ले आएंगे तो ये माइनस का हो जाएगा लेफ्ट हैंड में आकर, और जो पाँच है वो राइट हैंड साइड में जाकर प्लस का है, ये माइनस का हो जाएगा। तो तीन में से दो को माइनस करेंगे तो ये एक एक्स और दूसरी तरफ हमारे पाँच आ गया है, तो यह x की वैल्यू पाँच आ गई है। तो आइए अब हम सेकंड पार्ट बी पार्ट देखते हैं। एट वाई माइनस सेवन बराबर टू वाई, तो टू वाई जो दूसरी तरफ आकर माइनस का हो जाएगा और ग्यारह और जो सात है दूसरी तरफ जाकर प्लस का हो जाएगा। अब एट में से टू माइनस करेंगे तो सिक्स वाई बराबर अठारह आ जाएगा और सिक्स को हम डिवाइड कर देंगे एटीन के साथ, तो यह y बराबर हमारे पास तीन इसका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह हम अब इसके बी पार्ट के बाद हम
सी पार्ट करते हैं। तो देखिए हम क्या करेंगे, जो एम फाइव एम है इसको लेफ्ट हैंड साइड में ले आएंगे तो यह माइनस का फाइव एम हो जाएगा और बारह को हम दूसरी साइड ले जाएंगे तो यह प्लस का हो जाएगा। तो सेवन में से अगर फाइव एम को माइनस करेंगे तो यह टू एम बराबर आ जाएगा माइनस सेवन प्लस बारह, तो यह माइनस करके पाँच आ जाएगा। तो m की वैल्यू हमारे पास फाइव बाई टू आ जाएगी। तो आई
सी के बाद हम अब डी पार्ट करते हैं। तीन एन माइनस ग्यारह बराबर नौ एन माइनस तेईस, तो तीन एन और नौ एन इस तरफ आकर माइनस का हो जाएगा लेफ्ट हैंड साइड में, और जो तेईस है माइनस का उसके साथ ग्यारह है जो वो प्लस का होकर लग जाएगा राइट हैंड साइड में। अब नाइन में से थ्री माइनस करके सिक्स एन माइनस का आ जाएगा और दूसरी साइड पे माइनस के जो है बारह आ जाएंगे। अब छः जो है डिवाइड हो जाएगा बारह के साथ, तो माइनस बारह अपॉन माइनस सिक्स को हम काट देंगे तो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो यह एन है जो दो आ जाएगा। तो इसके बाद जो नेक्स्ट सम है हमारा वो देखते हैं हम। इसमें हमें दिया हुआ है पाँच माइनस चार पी बराबर सात पी माइनस सतारह, तो ये सात पी है जो लेफ्ट हैंड साइड में आकर माइनस का हो जाएगा, माइनस चार पी माइनस सात पी, और पाँच दूसरी साइड में जाकर राइट हैंड साइड में माइनस का हो जाएगा, माइनस सतारह माइनस पाँच पी, तो ये ऐड हो जाएंगे ग्यारह हो जाएंगे माइनस के ग्यारह पी, और दूसरी तरफ ये हमारे पास बाईस आ जाएगा माइनस के ग्यारह पी, और दूसरी तरफ दोनों माइनस के हैं तो ये माइनस के बाईस, और ग्यारह अब दूसरी तरफ जाकर डिवाइड हो जाएगा, तो यह हमारे पास ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो p की वैल्यू हमारे पास दो आ जाएगी। तो आइए E के बाद हम अगला सम F देखते हैं। छः माइनस दो क्यू बराबर सोलह माइनस सात क्यू, तो सात क्यू जो है राइट हैंड साइड में वो लेफ्ट हैंड साइड में आकर प्लस का हो जाएगा, और सोलह में से छः दूसरी साइड में जाकर माइनस हो जाएंगे, तो ये सात में से दो माइनस करके हमारे पास प्लस का पाँच क्यू आ जाएगा, और दूसरी साइड में सोलह माइनस छः दस आ जाएगा। अब पाँच को हम डिवाइड कर देंगे दस के साथ दूसरी साइड में ले जाकर, तो दस बटा पाँच इसको काट देंगे, तो यह क्यू की वैल्यू जो हमारे पास टू आ जाएगी। तो इस तरह हमने बच्चों सम करने हैं। आइए अब हम एफ के बाद जो नेक्स्ट सम जी है उसकी स्टेटमेंट देखते हैं। तो जी में हमें दिया हुआ है दो माइनस तीन आर बराबर nine eight minus nine R, तो जो नाइन आर है वो लेफ्ट हैंड साइड में आकर प्लस का हो जाएगा और टू दूसरी साइड में जाके माइनस का हो जाएगा, तो nine minus three six R आ जाएगा और इधर भी एट माइनस टू सिक्स आ जाएगा। सिक्स के साथ हम सिक्स को डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आर की वैल्यू एक आ जाएगी। तो आइए अब हम इसके बाद जो नेक्स्ट एच सम है उसको करते हैं। फोर माइनस सेवन ए बराबर नाइन माइनस पंद्रह ए, तो अब पंद्रह ए हैं जो right hand left hand side में आकर प्लस के हो जाएंगे, और जो फोर हैं हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड में वो राइट हैंड साइड में जाकर जो है माइनस के हो जाएंगे।
तो नाइन माइनस फोर हो जाएगा। अब पंद्रह में से अगर हम सात को माइनस करेंगे तो यह हमारे पास एट ए आ जाएगा और दूसरी तरफ फाइव आ जाएगा। तो अब एट जो है फाइव के साथ डिवाइड हो जाएंगे यानी बटा लग जाएंगे, तो फाइव बाई एट ए की वैल्यू आ जाएगी। उसके बाद हम नेक्स्ट सम देखते हैं J x by two minus two by three x बराबर x by three minus three by four. तो एक्स बाई थ्री जो है हमारा, पहले हम टू थ्री थ्री फोर का नीचे वालों का एलसीएम निकालेंगे। तो पहले ये टू पर डिवाइड होगा तो हम इसको टू पर डिवाइड करके लिखेंगे टू वन जा टू थ्री ऐसे ही और टू टू जा फोर। अब फिर टू पर जा रहा है तो टू वन जा टू लिख देंगे और अब नेक्स्ट लाइन में हम इसको थ्री पर डिवाइड करेंगे, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, तो two multiply two multiply three, यह हमारे पास एलसीएम आ गया है। अब इनको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो यह हमारे पास टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व इनका एलसीएम आ गया है। तो अब हम दोनों साइड पे ट्वेल्व बनाना है हमने, तो एक्स बाई टू जो है इसको हम सिक्स के साथ अगर मल्टीप्लाई करें तो यह ट्वेल्व हो जाएगा और टू बाई थ्री को हम फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स बाई थ्री को भी हम फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और थ्री बाई फोर को भी हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो नीचे हमारा एलसीएम जो ट्वेल्व आ गया है। अब हम ऊपर वाली साइड है जो सिक्स को एक्स के साथ मल्टीप्लाई करके सिक्स एक्स फोर टू जा eight, four x minus three three जा नाइन लिखेंगे। अब इस ट्वेल्व को हम जो एलसीएम होता है उसको नीचे वाली साइड से छोड़ देंगे दोनों ओर से। तो अब सिक्स फोर जो है लेफ्ट हैंड साइड में आकर माइनस का हो जाएगा और एट दूसरी ओर जाकर प्लस का हो जाएगा। तो six minus four two x बराबर हमारे पास जो है माइनस का वन आ जाएगा। तो अब x के साथ जो टू है वो दूसरी ओर जाके डिवाइड यानी माइनस वन बाई टू हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस तरह अब हम जो नेक्स्ट सम है इसके बाद वो कर...
तो देखिए जे सम में हमें दिया है two by three y plus three by four बराबर three by five minus five by six y. तो सबसे पहले हम जो इसके नीचे अंश है थ्री फोर फाइव और सिक्स इनका एलसीएम लेंगे। तो ये देखिए पहले सबसे टू के टेबल पर डिवाइड हो रहा है, थ्री टू टू जा फोर फाइव और थ्री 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 टू जा सिक्स। अब टू के टेबल पे फिर जा रहा है तो यहाँ थ्री वन फाइव और थ्री। अब यह थ्री के टेबल पे जाएगा तो थ्री के टेबल पे हम करेंगे तो वन फाइव वन आ जाएगा। अब यह फाइव के टेबल पे जाएगा तो यानी ये हमारे पास टू
Multiply two multiply three multiply five हमारा एलसीएम आ जाएगा। टू टू जा फोर फोर थ्री जा ट्वेल्व ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी हमारा जो एलसीएम है वो आ जाएगा। यहाँ पर हमारा सिक्सटी एलसीएम आएगा। तो आइए अब हम एलसीएम से इस सम को हल करते हैं। तो देखिए पहले हम फर्स्ट टर्म को टर्म को सिक्सटी बनाने के लिए यहाँ पर थ्री को अगर ट्वेंटी के साथ मल्टीप्लाई कर दें तो यह थ्री टू जा ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी थ्री या सिक्सटी हो जाएगा। फोर को अगर हम फिफ्टीन के साथ मल्टीप्लाई करें ऊपर नीचे तो यह भी सिक्सटीन हो जाएगा। फाइव को हम ट्वेंटी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और सिक्स को हम टेन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो यह हमारा जो एलसीएम सिक्सटी हो जाएगा। अब हम नीचे हमारा एलसीएम सिक्सटी हो गया है दोनों साइड पे, तो इसको हम छोड़ देंगे। जो ऊपर वाली टर्म है ट्वेंटी टू जा फोर्टी वाई प्लस फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव बराबर ट्वेंटी थ्री जा सिक्सटी माइनस फाइव टेन जा फिफ्टी वाई लिखेंगे। अब हम वाई वाली टर्म दोनों इकट्ठी कर लेंगे, यानी फिफ्टी इस साइड पे आके प्लस का हो जाएगा y, forty y plus fifty y is equal to sixty में से जो फोर्टी फाइव है यह माइनस हो जाएगा। तो इस तरह जो हम फिफ्टी और फोर्टी को जोड़ेंगे तो ये नाइन्टी वाई आ जाएगा इज इक्वल टू फिफ्टीन। तो ये नाइन्टी है वो वो फिफ्टीन के साथ दूसरी साइड पे जाके डिवाइड हो जाएगा। तो इसको अब हम कैंसिल कर देंगे। फिफ्टीन के टेबल पे सीधा डिवाइड होता है ये, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिफ्टीन सिक्स जा नाइनटीन। तो y की वैल्यू हमारे पास वन बाई सिक्स आ जाएगी। तो आइए अगला सम करते हैं। इसमें भी हम फोर थ्री फोर सिक्स का पहले एलसीएम लेंगे और उसके बाद इस इक्वेशन को हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ m by four two by three m बराबर थ्री बाई फोर बराबर माइनस फाइव बाई सिक्स, तो जो नीचे फोर थ्री फोर सिक्स है इनका हम सबसे पहले एलसीएम लेंगे। तो देखिए four dash three dash four dash six, तो ये पहले टू पर जा रहा है तो टू टू जा फोर, थ्री ऐसे ही टू टू जा फोर और टू थ्री जा सिक्स। अब ये टू पर टू टू दो बार हैं जो फिर डिवाइड हो रहे हैं और उसके बाद यह थ्री पर डिवाइड हो रहा है। तो हमारे पास एलसीएम जो है वो टू मल्टीप्लाई टू मल्टीप्लाई थ्री यानी टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व आ गया। तो अब नीचे और वाली टर्म को हम ट्वेल्व बनाने के लिए पहले हम फोर को फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर को हम थ्री के साथ ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे और इसके बाद जो थ्री है इसको हम फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फोर थ्री जा ट्वेल्व, और नेक्स्ट फोर को फिर थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे ऊपर नीचे, और सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो इसको टू के साथ ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे तो नीचे हमारा एलसीएम ट्वेल्व आ गया, इसको हम छोड़ देंगे। ऊपर हमारे पास थ्री को एम से मल्टीप्लाई करेंगे, three m minus four two जा eight m is equal to three three जा नाइन और माइनस फाइव टू जा टेन एम आ जाएगा। अब एट में से थ्री को अगर माइनस करेंगे तो यह हमारे पास माइनस एट एम और जो टेन दूसरी साइड पे आके प्लस का हो जाएगा, यह टेन एम हो जाएगा बराबर नाइन। तो टेन में से फाइव माइनस करके फाइव एम बराबर नाइन और एम बराबर नाइन बाई फाइव हमारा इसका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह प्यारे बच्चों आपने यह पार्ट कंप्लीट करना है। तो आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जो मेरे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। आप सभी का एक बार फिर से मेरी ओर से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.